Hey guys, welcome to the seventh lecture of the chapter Plant Kingdom. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम Algae डिवीजन के तीसरे क्लास के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है rhodophyceae. तो चलो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। rhodophyceae जो है हमारा, इनका कॉमन नाम है red algae. rhodophyceae ऐसे Algae है जिसको कॉमन नाम से हम क्या बुलाते हैं, red algae. ओके, तो red algae जो है हमारे rhodophyceae का कॉमन नाम है। हैबिटेट की बात करें तो mainly found in marine water, marine water में पाए जाएंगे, यानी कि सी एंड ओशन में पाए जाते हैं, ठीक है, सी एंड ओशन में। Alright, with greater concentration found in warmer areas, यानी कि सी एंड ओशन में जो एवरेज टेम्परेचर है उससे थोड़ा ज़्यादा टेम्परेचर वाला जो रीजन है ना हमारे सी या ओशन में, वहाँ पे पाए जाते हैं, वार्मर areas पे पाए जाते हैं। जो हमारे जैसे सी है या ओशन है उसका एक पर्टिकुलर टेम्परेचर होगा, एक एवरेज टेम्परेचर होगा, बट वो रीजन जहाँ पे सी या ओशन का जो पानी है वो थोड़ा गर्म है। वार्मर का मतलब ये नहीं कि बॉइलिंग वाटर, खौलता हुआ पानी में ग्रो कैसे करेगा red algae, वहाँ ग्रो नहीं करेंगे, थोड़ा ज़्यादा मतलब वार्मर रहता है। नॉर्मल जो एवरेज टेम्परेचर रहता है सी एंड ओशन का, उससे थोड़ा ऊपर वाला जो वार्मर एरिया है हमारे सी या ओशन का, वहाँ पे पाया जाता है, ठीक है, क्योंकि गर्म रीजन में वार्मर areas में ग्रो करना red algae को अच्छा लगता है। और अगेन यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, वार्मर का मतलब खौलता हुआ पानी हंड्रेड डिग्री वाला सेल्सियस वाला नहीं है, ठीक है, बस जो एवरेज टेम्परेचर है सी या ओशन का उससे थोड़ा ऊपर वाला टेम्परेचर जो है, जो रीजन है सी या ओशन का, वहाँ पाए जाएंगे वार्मर areas में। आई होप तुम समझ रहे होगे क्या बोलना चाहता हूँ मैं। चलो नेक्स्ट, ये जो दो पिक्चर है ये red algae का है जो एनसीईआरटी में तुम्हें मिलेगा, ठीक है। पहला है पोरफायरा, दूसरा है पॉलीसिफोनिया। ये दोनों जो red algae है ये मराइन वाटर में पाए जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखो मैंने लिखा है फ्रॉन्ड। फ्रॉन्ड याद करो, मैंने फायोफाइशिया जब तुम्हें पढ़ाया था, जो हमारा ब्राउन Algae वाला लेक्चर जब पढ़ा रहा था, तो उसमें तो मैंने तुम्हें बोला था कि फ्रॉन्ड क्या होता है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है जो Algae में पाए जाते हैं, leaf like structure, actual leaf नहीं होता, क्योंकि हमें पता है Algae का बॉडी कैसा है, थैलस है, उसमें ट्रू लीफ, ट्रू रूट और ट्रू स्टेम जो होते हैं वो एब्सेंट होते हैं, क्योंकि Algae हमारा ऐसा प्लांट है जिसमें true leaf, true root, true stem और ट्रू रूट एब्सेंट होता है, तो थैलस बॉडी है, इसीलिए लीफ एक्चुअल लीफ नहीं होगा, लीफ लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगा जिसे कहते हैं फ्रॉन्ड, जो कि हेल्प करता है फोटोसिंथेसिस में, राइट, फोटोसिंथेसिस में। ऑलराइट, अब देखो दूसरा हमारा है पॉलीसिफोनिया, ये इसका मेन एक्सिस है, मेन एक्सिस, और यहाँ पे ब्रांचेस निकले हुए हैं। अब तुम पॉलीसिफोनिया को देखोगे तो देखो कितना ज्यादा रिजेम्बलेंस शो कर रहा है ये एक अच्छा खासा एडवांस्ड प्लांट से। ऐसा लग रहा है मानो जैसे रियल में यहाँ पे एक्चुअल लीफ हो, एक्चुअल ऐसे क्या कहते हैं स्टेम हो, बट ये एक्चुअल स्टेम या एक्चुअल लीफ नहीं है। अगेन ये क्या है, क्योंकि ये भी Algae है हमारा पॉलीसिफोनिया, और इसमें भी ट्रू लीफ और ट्रू रूट और ट्रू स्टेम एब्सेंट होगा, बट दिखने में ऐसा लग रहा है कि एडवांस्ड है, राइट। तो इसीलिए पॉलीसिफोनिया जो होते हैं ये एडवांस red algae है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा एडवांस। जितने भी red algae है हमारा पॉलीफायरा है, और आगे तुम और भी एग्जाम्पल्स देखोगे red algae के, उन सब में सबसे एडवांस कौन है, पॉलीसिफोनिया। ओके, नेक्स्ट देखो एक क्विक फैक्ट है यहाँ पे, बैट्राकोस्पर्मम एक ऐसा red algae है जो फ्रेश वाटर में पाया जाता है। देखो मैंने स्टार्टिंग में लिखा था कि हैबिटेट मेनली, मैंने बोला है mainly only found in marine water, तो मैंने नहीं बोला, मैंने बोला मेनली ज्यादातर मराइन वाटर में पाए जाएंगे, लेकिन कुछ कुछ ऐसे हैं जो फ्रेश वाटर में ही पाए जाते हैं, जैसे बैट्राकोस्पर्मम एक ऐसा red algae है जो फ्रेश वाटर में पाया जाता है। ये एनसीईआरटी में नहीं है, एक एक्स्ट्रा फैक्ट है, तुमको अगर याद रखना है तो रख सकते हो, नहीं तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके नेक्स्ट, अब देखो एनसीईआरटी ये इंपॉर्टेंट है, ये एनसीईआरटी में बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, red algae occur in both well lighted regions close to the surface of the water and also at great depths in oceans where relatively little light penetrates। ये तो यहाँ पे लिख दिया मैंने, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब हम समझेंगे एक डायग्राम से। ये हमारा ओशन का अंदर में आ गया, ठीक है, ओशन के अंदर, ठीक है, ये हमारा ओशन है, ऑलराइट, ओशन के अंदर हम आए हुए, ये हमारा बेड है जो ओशन के अंदर जो सॉइल है, ठीक है, ओशन बेड या जो बोलते हैं इसको ओशन बेड या ओशन फ्लोर होता है, ठीक है। अब इस पे देखो हमारा ये जो है ये red algae ग्रो किया है, पोरफायरा है, पॉलीसिफोनिया है, ठीक है, ओशन में मराइन वाटर में पाया जाता है। और यहाँ पे हमारे है सन भाई साहब, ठीक है। अब क्या होता है देखो, ये जो रीजन है, ये देखो ये वाला जो यहाँ पे जो Algae है, ये सब Algae देखो सरफेस से क्लोज है, सरफेस रीजन में, ठीक है, जहां पे सन का जो लाइट है बहुत अच्छे से बहुत अच्छे से पेनिट्रेट कर रहा है और अच्छे से बहुत मात्रा में प्रेजेंट है, ठीक है। तो बेसिकली मैं इसको कह सकता हूँ कि ये वेल लाइटेड रीजन है, वेल लाइटेड रीजन, ये जो हमारा रीजन है ये पूरा वेल लाइटेड रीजन है जहाँ पे अच्छे से सन का रोशनी पहुंच रहा है। तो well lighted region close to the surface of water, यहाँ पे Algae अकर कर रहे हैं, यानी कि ग्रो कर रहे हैं red algae. और उसके साथ साथ at great depths in the ocean where relatively little light penetrates, यानी कि अब ये वाला रीजन देखो, ये देखो यहाँ क्या है हमारा जो लाइट है देखो क्या वाटर में पेनिट्रेट कर रहा है, डेंसर मीडियम में पेनिट्रेट कर रहा है। तो जैसी जैसी नीचे जाएगा डेप्थ में वैसे वैसे लाइट का जो एनर्जी होगा वो कम होगा, इंटेंसिटी कम होगा। तो नीचे वाला जो एरिया है, डेप्थ वाला जो रीजन है, ये जो हमारा रीजन है डेप्थ वाला, यहाँ पे जो हमारा सनलाइट है, जो लाइट है वो अच्छे से क्या करता है, पेनिट्रेट नहीं कर पाता है। तो relatively little light penetrates, low light, यहाँ पे कम लाइट पाया जाएगा।
लो लाइट। ओके, तो ये रीजन हमारा क्या है, ये जो यहाँ पे मैंने बनाया लो लाइट रीजन, यानी कि यहाँ पे भी हमारे red algae पाए जाएंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऐसी जगह पे सरफेस से पाए जाएंगे जहाँ पे अच्छे से लाइट पेनिट्रेट कर रहा है, नहीं नहीं, बोलने का मतलब ये है, एनसीईआरटी ये बोलना चाहता है इस पॉइंट से कि well lighted region close to the surface of the water पे भी ग्रो करते हैं और at great depth in ocean जहाँ पे कम लाइट पेनिट्रेट कर रहा है वहां पे भी ग्रो करते हैं। देखो लाइट पेनिट्रेट कर रहा है, कम लाइट है बट लाइट है, क्योंकि हमारा जो red algae है ये करता है फोटोसिंथेसिस, और फोटोसिंथेसिस करके अपना खाना बनाता है, क्योंकि red algae क्या है, Algae का एक क्लास है, और Algae क्या है, प्लांट का एक डिवीजन है। तो Algae क्या प्लांट ही है ना, और प्लांट फोटोसिंथेसिस करेगा, तो लो लाइट पेनिट्रेट कर रहा है, नो नो लाइट नहीं है, नो लाइट नहीं है, लो लाइट है, ओके, कम लाइट है। तो यहाँ पे लाइट है नीचे डेप्थ वाला रीजन पे, बस कम लाइट है, तो उस कम लाइट का इस्तेमाल करके अपना फोटोसिंथेसिस करेगा और खाना बनाएगा। और सरफेस वाला जो Algae है उसका तो बल्ले बल्ले है, वो तो आराम से अपना, उसको तो लाइट मिल ही रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो एनसीईआरटी यही बोलना चाहता है इस लाइन से, ओके। तो चलो मूविंग ऑन, अब चलो बॉडी स्ट्रक्चर देखते हैं red algae का, कि हमारा जो red algae है, जो rhodophyceae है, उसका बॉडी स्ट्रक्चर कैसा है। थैलस है, हमें पता है थैलस बॉडी है, true leaf, true root, true stem तो एब्सेंट है ही। तो थैलस बॉडी है, mostly multi cellular, multi cellular mostly मैंने बोला है, तो कुछ कुछ यूनिसेलुलर भी होंगे, ठीक है। तो ज़्यादातर जो है सब मल्टी सेलुलर होते हैं, जैसे कि हमने एग्जाम्पल देख ही लिया, पोरफायरा, फिर पॉलीसिफोनिया, ये सब क्या मल्टी सेलुलर है with complex body organisation. Complex body organisation का मतलब क्या है, देखो ये जो हमारा पॉलीसिफोनिया है, एडवांस red algae मैंने बोला, अब एडवांस कोई चीज़ है तो उसमें कॉम्प्लेक्स बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होगा ही, सिंपल थोड़ी होगा क्योंकि एडवांस है। तो ये कॉम्प्लेक्स बॉडी ऑर्गेनाइजेशन का मतलब यही है कि हमारा जो red algae है उसका कोई कोई मेंबर, जैसे पॉलीसिफोनिया है, वो एडवांस red algae है, बहुत ज़्यादा रिजेम्बलेंस शो कर रहा है, ऐसा लग रहा है कि एक्चुअल प्लांट है, बट एक्चुअल मतलब ऐसा लग रहा है कि एडवांस प्लांट है, प्लांट तो है ही, ऐसा लग रहा है एडवांस प्लांट है बट एडवांस प्लांट नहीं है, इसीलिए पर फिर भी काफ़ी रिजेम्बलेंस शो कर रहा है ना एक एडवांस प्लांट के साथ। ऐसा लग रहा है ट्रू लीफ है, ट्रू स्टेम है, बट ट्रू लीफ और ट्रू स्टेम तो है नहीं क्योंकि थैलस बॉडी होता है, तो एडवांस red algae है, इसीलिए कॉम्प्लेक्स बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होता है हमारे rhodophyceae के कुछ कुछ मेंबर में, ठीक है, कुछ कुछ क्या मोस्टली मोस्टली मेंबर में, ऑलराइट। मोस्टली मल्टी सेलुलर होते हैं विद कॉम्प्लेक्स बॉडी ऑर्गेनाइजेशन। अब कुछ कुछ यूनिसेलुलर भी होंगे, जैसे एक एक्सेप्शन आ गया हमारा पोरफायरिडियम, ये जो हमारा red algae है ये यूनिसेल्यूलर होता है, ओके, पोरफायरिडियम। तो ये तुम याद कर सकते हो अगर क्वेश्चन आया कि कौन सा ऐसा red algae है जो यूनिसेलुलर है जिसमें, या फिर कौन सा ऐसा red algae है जिसमें कॉम्प्लेक्स बॉडी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, तो उसका ऑप्शन सही ऑप्शन जाएगा पोरफायरिडियम, पोरफायरिडियम। और पॉलीसिफोनिया जो है वो एडवांस red algae है, मल्टी सेलुलर है, कॉम्प्लेक्स बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है। और सिर्फ पॉलीसिफोनिया ही मल्टी सेलुलर नहीं है, जो पोरफायरा हम देख रहे हैं या फिर red algae में और जितने भी हम लोग एग्जाम्पल देखेंगे वो सब मल्टी सेलुलर है, बट यूनिसेलुलर कौन है, पोरफायरिडियम। ऑलराइट, चलो मूविंग ऑन।
अब बात करते हैं सेल स्ट्रक्चर की कि rhodophyceae जो है इनका सेल स्ट्रक्चर कैसा होता है। सेल वॉल की बात करें सेल स्ट्रक्चर में, जो सेल स्ट्रक्चर मल्टी सेलुलर है, बहुत सारे सेल के बने होंगे ना, तो जो जो सेल है हमारा उसके सेल वॉल की अगर हम बात करें तो वो बना होता है सेल्यूलोज से, पेक्टिन से और एक कंपाउंड है पॉलीसल्फेट ईस्टर से, ठीक है। सेल्यूलोज, पेक्टिन तो ये तो हम लोग देखते ही आ रहे हैं। सेल्यूलोज तो हमने तीनों में देखा, हमने ग्रीन Algae में भी देखा, ब्राउन Algae में भी देखा, red Algae में भी देखा, फिर हमने इसमें पेक्टिन देखा और एक पॉलीसल्फेट ईस्टर। ये तीन जो हमारे कंपाउंड है, ये तीन जिसमें सेलुलोज और पेक्टिन क्या है याद करो, कॉम्प्लेक्स शुगर है, पॉलीसैकेराइड्स है, पॉलीसैकेराइड्स है, कॉम्प्लेक्स शुगर है। तो सेलुलोज, पेक्टिन और पॉलीफॉस्फेट ईस्टर का हमारा जो red Algae है उसका सेल वॉल बना होता है। ओके, नेक्स्ट देखो मेजर पिगमेंट्स की बात करते हैं कि मेजर पिगमेंट्स क्या क्या पाए जाते हैं। तो chlorophyll A, chlorophyll D, beta carotene और एक पिगमेंट है फाइकोबिलिन्स। ये तीन मेजर पिगमेंट्स, सॉरी ये चार मेजर पिगमेंट्स है जो red Algae में पाए जाते हैं। अब याद करो मैंने कहा था क्लोरोफिल ए और बीटा कैरोटीन ये तो कांस्टेंट है, तीनों Algae में कांस्टेंट रहेंगे, green algae, brown algae, red algae तीनों में पाए जाते हैं, ठीक है। स्पेशलिटी क्या है red Algae में पिगमेंट का? क्लोरोफिल डी का। ये पिगमेंट स्पेशल पिगमेंट है जो कि स्पेशली red Algae में ही पाया जाता है। फाइकोबिलिन्स भी स्पेशली red Algae में ही पाया जाता है। अब फाइकोबिलिन्स जो है वो एक कैटेगरी है पिगमेंट का, इसके अंदर और सब कैटेगरी आता है। जैसे फाइकोबिलिन्स का एक टाइप है r-phycoerythrin, ठीक है। r-phycoerythrin क्या है? एक तरह का फाइकोबिलिन्स पिगमेंट है, ठीक है। तो ये जो r-phycoerythrin है ना, इसका बहुत ही बड़ा रोल होता है red Algae में। ये क्या करता है, r-phycoerythrin gives red colour to red algae as it is present in large amount. इन चारों में से क्वेश्चन आया कि लार्ज अमाउंट में कौन सा पिगमेंट पाया जाता है rhodophyceae में, तो आंसर जाएगा फाइकोबिलिन्स। और फाइकोबिलिन्स में भी मोस्ट स्पेसिफिक बोले तो r-phycoerythrin, ठीक है, क्योंकि यही हमारे red Algae को उसका रेड कलर दे रहा है, ठीक है। अब फाइकोबिलिन्स का एक और टाइप है जो red Algae में पाया जाता है, उसका नाम है r-phycocyanin। ये जो r-phycocyanin है ये red Algae को ब्लू कलर देता है, ठीक है, rhodophyceae को ब्लू कलर देता है। बट ब्लू कलर जो होता है ना, ज्यादा ज्यादा मात्रा में प्रेजेंट नहीं होता r-phycocyanin, ठीक है, ज्यादा मात्रा में आई r-phycoerythrin प्रेजेंट होता है लार्ज अमाउंट में। तो ये क्या कर रहा है, यही red Algae दे रहा है। r-phycocyanin प्रेजेंट है, साइनिन का मतलब क्या होता है, ब्लू, ब्लू कलर देता है, बट वो दिखता ही नहीं है। red Algae फिर भी रेड ही दिखता है क्योंकि r-phycoerythrin जो है वो डोमिनेटिंग पिगमेंट है, सबसे ज्यादा लार्ज अमाउंट में प्रेजेंट है। तो ये r-phycocyanin का काम क्या है? वेल, ये r-phycocyanin फोटोसिंथेसिस में हेल्प करेगा।
फोटोसिंथेसिस में हेल्प करेगा, जैसे कि और सारे पिगमेंट्स कर रहे हैं, क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल डी और बीटा कैरोटीन। ओके, चलो नेक्स्ट मूविंग ऑन। अब बात करते हैं stored food in red algae. अब देखो हमारा जो red algae है वो फोटोसिंथेसिस करेगा, खाना बनाएगा, फूड बनाएगा, तो फूड को कहीं स्टोर करके भी तो रखेगा। तो अब देखते हैं कि वो जो फूड को किस फॉर्म में स्टोर कर रहा है वो, ठीक है, किस फॉर्म में स्टोर कर रहा है। तो फ्लोरिडिन स्टार्च जो है हमारा, ये जो फॉर्म है, इस फॉर्म में हमारा जो red algae है वो फूड को स्टोर करता है। Floridean starch is a compound, ठीक है, फ्लोरिडिन स्टार्च जो है हमारा red algae का स्टोर्ड फूड है। अब देखो फ्लोरिडिन स्टार्च के बारे में एनसीईआरटी ने लिखा है कि it is very similar to amylopectin and glycogen in structure, ठीक है, अमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन से बहुत ज्यादा सिमिलैरिटी शो करता है on the basis of structure. और अमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन क्या है, कॉम्प्लेक्स शुगर है, राइट, कॉम्प्लेक्स शुगर है, तो हमारा फ्लोरिडिन भी क्या हो जाएगा, अब कॉम्प्लेक्स शुगर हो जाएगा, क्योंकि फ्लोरिडिन स्टार्च जो है वो कुछ ज्यादा ही सिमिलैरिटी शो कर रहा है अमाइलोपेक्टिन पे, और अमाइलोपेक्टिन जो है हमारे ये क्या है, ये है कॉम्प्लेक्स शुगर, तो हमारा जो फ्लोरिडिन स्टार्च है वो भी कॉम्प्लेक्स शुगर होगा, और कॉम्प्लेक्स शुगर यानी कि पॉलीसैकेराइड। कॉम्प्लेक्स शुगर क्या होता है, पॉलीसैकेराइड होता है। सिंपल शुगर क्या होता है, मोनोसैकेराइड, और कॉम्प्लेक्स शुगर पॉलीसैकेराइड। अब आगे देखो स्ट्रक्चर की बात की है ना कि on the basis of structure floridean starch similar होता है अमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन के। चलो अमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन का थोड़ा स्ट्रक्चर देख लेते हैं तो हमें पता चल जाएगा, एक आइडिया हो जाएगा कि फ्लोरिडिन स्टार्च का भी स्ट्रक्चर कैसा होता होगा, क्योंकि अमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन के सिमिलर है ना। तो अमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन जो है ये ब्रांच्ड पॉलीमर्स होते हैं ग्लूकोज के। हमारा ग्लूकोज मॉलिक्यूल है, ठीक है, ये मैंने यहाँ पे एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल बनाया, ये हमारा ग्लूकोज है। अब क्या बोला है, ब्रांच्ड पॉलीमर। पॉलीमर मतलब क्या है, एक साथ बहुत सारे ग्लूकोज जो है बॉन्ड बना के प्रेजेंट है, यानी कि एक साथ बहुत सारे ग्लूकोज ऐसे बॉन्ड बनाए हुए हैं। तो ये हो गया हमारा ग्लूकोज का पॉलीमर। अब यहाँ पे क्या बोला है, ब्रांच्ड पॉलीमर, यानी कि अब यहाँ से ब्रांचेस भी निकले हुए हैं, बहुत सारे ग्लूकोज का ब्रांचेस भी निकला हुआ है, राइट। तो ऐसा कुछ हमारा अमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन का स्ट्रक्चर होता है जो कि ब्रांच्ड पॉलीमर्स होते हैं ग्लूकोज का। ये जो ग्लूकोज है ग्लूकोज मॉलिक्यूल के बने होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं, ठीक है, ब्रांचेस निकले हुए। तो अब हमने अमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन का स्ट्रक्चर देखा, तो फ्लोरिडिन का भी कैसा होगा, सिमिलर ही होगा, क्योंकि फ्लोरिडिन स्टार्च जो है वो बहुत ज़्यादा सिमिलर होता है to amylopectin and glycogen in structure. तो तुम्हें एक आइडिया मिल रहा होगा कि फ्लोरिडिन स्टार्च का स्ट्रक्चर कैसा होगा, branched polymers of glucose type का ही होगा।
और फ्लोरिडीन स्टार्च क्या है? कॉम्प्लेक्स शुगर है, पॉलीसैकेराइड है, क्योंकि अमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन भी क्या है? कॉम्प्लेक्स शुगर है, राइट। और इनके साथ स्ट्रक्चर का सिमिलैरिटी है, तो फ्लोरिडीन स्टार्च को भी अब हम क्या बोलेंगे? कॉम्प्लेक्स शुगर या पॉलीसैकेराइड। चलो अब आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. चलो अब बात करते हैं कि rhodophyceae जो है उनमें रिप्रोडक्शन कैसे होता है। हमारा जो red algae है, जो red algae है वो रिप्रोड्यूस कैसे करता है। देखो तीन तरह का रिप्रोडक्शन होता है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जो कि तीनों पाया जाता है rhodophyceae में। red algae जो है वो तीनों मेथड से रिप्रोडक्शन करते हैं, वेजिटेटिव, असेक्सुअल और सेक्सुअल। वेजिटेटिव में भी फ्रैगमेंटेशन करते हैं। फ्रैगमेंटेशन किसमें होता है? फिलामेंटस फॉर्म वाले Algae में। तो फिलामेंटस फॉर्म वाला Algae, तो हमारा जो red algae है उसका वो उसका भी बॉडी स्ट्रक्चर कैसा है? फिलामेंटस टाइप का है, ऑलराइट, मल्टी सेलुलर है, फिलामेंटस है, कॉम्प्लेक्स बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, तो उसमें फ्रैगमेंटेशन होगा, ऑलराइट। फ्रैगमेंटेशन से वेजिटेटिव मोड से हमारा जो red algae है वो रिप्रोड्यूस करेगा। असेक्सुअल की बात करें तो ऑब्वियसली हमें पता है अकर्स बाय स्पोर फॉर्मेशन। जब भी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन आ रहा है Algae में तो स्पोर बन रहा है, और हमारा जो red algae है वो भी Algae है, तो इसमें भी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम क्या होगा? स्पोर बनेगा, जाहिर सी बात है। अभी जो स्पोर है, ये स्पोर कैसा होता है, इसका मॉर्फोलॉजी देखो, नॉन मोटाइल स्पोर होता है, यानी कि फ्लैजिला एब्सेंट होता है, ठीक है, नॉन मोटाइल स्पोर होंगे, ऑलराइट। अब अब बढ़ते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तरफ। Take place through fusion of two gametes, दो गैमेट का फ्यूजन होगा, याद करो फर्टिलाइजेशन होगा, जाइगोट बनेगा, जाइगोट का डेवलपमेंट होगा। ये जो हमारा गैमेट है ये भी नॉन मोटाइल गैमेट है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज क्या है जो दिमाग में रखने वाली बात है red algae के रिप्रोडक्शन में, वो ये है कि जब असेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है तो स्पोर बन रहा है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है तो गैमेट बन रहा है, और स्पोर और गैमेट दोनों को दोनों नॉन मोटाइल है। तो यानी कि एक नोट यहाँ पे आ रहा है वो है ये कि no flagellated structure is formed in red algae, means flagella is absent, क्योंकि मोटिलिटी कौन प्रोवाइड करता है स्पोर या गैमेट को? फ्लैजिला। बट स्पोर और गैमेट क्या है? नॉन मोटाइल है, यानी कि फ्लैजिला जो होगा वो एब्सेंट होगा। तो no flagellated structure is formed in algae. और ये जो फ्लैजिला एब्सेंट है, ये जब Algae वेजिटेटिव स्टेट में है तब भी फ्लैजिला एब्सेंट है, और जब रिप्रोड्यूस करने वाला रिप्रोड्यूस कर रहा है स्पोर बना के या गैमेट बना के, तब भी फ्लैजिला एब्सेंट है। फ्लैजिला कभी प्रेजेंट ही नहीं होगा red algae में, ओके। ये चीज अच्छे से समझ जाना, ओके, मतलब समझ लो, दिमाग में डाल लो, ठीक है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, स्पोर नॉन मोटाइल है, गैमेट भी नॉन मोटाइल है। अभी जो गैमेट्स है जो हमारे red algae में बना रहा है, जो red algae में एक्चुअली बन रहा है, वो तो क्या मेल सेक्स ऑर्गन और फीमेल सेक्स ऑर्गन बना रहा होगा गैमेट। ऑब्वियसली गैमेट कौन बनाता है, मेल गैमेट कौन बनाता है, मेल सेक्स ऑर्गन बनाता है, और फीमेल गैमेट कौन बनाता है, फीमेल सेक्स ऑर्गन बनाता है। तो red algae में भी क्या होगा, जो मेल सेक्स ऑर्गन है स्पर्मेटिक स्पर्माटेंजिया, स्पर्मेटेंजिया जो है हमारा मेल सेक्स ऑर्गन है red algae का, ओके, जो कि क्या बना रहा है, मेल गैमेट्स बना रहा है, यहाँ पे ई होगा, सॉरी, मेल गैमेट्स बना रहा है जिसका नाम है स्पर्मेटिया। और ये कैसे गैमेट होंगे? नॉन मोटाइल होंगे, ठीक है। अब मेल सेक्स ऑर्गन की बात की है तो चलो फीमेल के भी कर लेते हैं। तो फीमेल सेक्स ऑर्गन जो है वो होगा कार्पोनिया, ठीक है। और ये भी क्या बनाएगा? फीमेल गैमेट बनाएगा, और इनका फ्यूजन होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, और फिर जाइगोट बनेगा, जाइगोट में डेवलपमेंट होगा और एक नया red algae का मेंबर बन जाएगा। ओके, अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर एक नोट रखने वाली बात यह है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है वो oogamous टाइप का होता है। याद करो हमने तीन तरह का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखा था Algae में, आइसोगैमस, अनाइसोगैमस और oogamous। Oogamous वाला जो हो रहा है हमारा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो हो रहा है red algae में। red algae में आइसोगैमस या अनाइसोगैमस देखने को नहीं मिलता है। कौन सा टाइप का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है? Oogamous टाइप का। और तो और ये जो oogamous सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है ये इन्वॉल्व करता है complex post fertilization development. Post fertilization development का मतलब क्या है? देखो पोस्ट फर्टिलाइजेशन मतलब क्या है? Male gamete female gamete fuse कर गया, जाइगोट बना, ठीक है। तो यहाँ पे फ्यूज करने के बाद क्या हुआ होगा? फर्टिलाइजेशन ही हुआ ना। फ्यूज का मतलब क्या? फर्टिलाइजेशन हुआ। अब फर्टिलाइजेशन हो गया, जाइगोट बना। तो पोस्ट का मतलब क्या होता है? फर्टिलाइजेशन हो गया, उसके बाद वाला जो डेवलपमेंट है, यानी कि जाइगोट से अब जब जाइगोट, जाइगोट का जो डेवलपमेंट होगा उसी को कहते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन डेवलपमेंट, ठीक है। पोस्ट मतलब फर्टिलाइजेशन के बाद, पोस्ट फर्टिलाइजेशन के बाद, ठीक है। पोस्ट मतलब क्या होता है? बाद। तुम्हें पता ही होगा, ये तो इंग्लिश जनरल नॉलेज है, ग्रामर है, जनरल ग्रामर। पोस्ट और प्री का मतलब तुम्हें पता ही होगा। तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन मतलब फर्टिलाइजेशन के बाद जो डेवलपमेंट हो रहा है वो कॉम्प्लेक्स हो रहा है। कॉम्प्लेक्स क्यों हो रहा है? क्योंकि याद करो red algae में क्या होता है? कॉम्प्लेक्स बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होता है। अगर कॉम्प्लेक्स बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है red algae का, तो इसका मतलब जो डेवलपमेंट होगा फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट का, वो भी तो कॉम्प्लेक्स ही होगा ना। कॉम्प्लेक्स होगा डेवलपमेंटल प्रोसेस पोस्ट फर्टिलाइजेशन के बाद, तभी तो एक कॉम्प्लेक्स बॉडी स्ट्रक्चर बनेगा red algae का। तो ये, ये जब पढ़ोगे लाइन एनसीईआरटी में तो कंफ्यूज मत होना। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज oogamous, ये तो समझ में आता है, and involves complex post fertilization development, क्योंकि जो हमारा red algae है उसका बॉडी भी तो कॉम्प्लेक्स है ना। ओके, तो यहाँ पे हमने रिप्रोडक्शन देखा red algae का। मूविंग ऑन, अब चलो एग्जाम्पल्स देखते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स है red algae के जो कि एनसीईआरटी ने मेंशन किया है। तुम्हें चार एग्जाम्पल याद रखने होंगे red algae के अंदर जो कि इंपॉर्टेंट है, जो कि एनसीईआरटी स्पेसिफिकली मेंशन किया है। पहला दो तो तुमने देख लिया, पोरफायरा और पॉलीसिफोनिया। पॉलीसिफोनिया क्या था हमारा? एडवांस red algae था। ओके, और तीसरा चौथा है जेलिडियम और ग्रासिलेरिया। ये जो दोनों डायग्राम है इसको तुम्हें ध्यान में रखना होगा क्योंकि ये एनसीईआरटी वाले डायग्राम है। इन दोनों को नहीं भी रखोगे ध्यान में तो चलेगा। डायग्राम ठीक है, नाम याद रखना है, नाम तो चारों का याद रखना है, डायग्राम तो ये विकिपीडिया का नहीं भी ध्यान रखोगे, बस एक आइडिया ले लो कैसा दिख रहा है। देखो ये भी रेड दिख रहा है, ये भी रेड दिख रहा है, ये भी रेड है, एनसीईआरटी ने पता नहीं कि उसको ग्रीन बना दिया है, छोड़ो हटा। तो पोरफायरा, पॉलिसिफोनिया, जेलिडियम और ग्रासिलेरिया, ये चार एग्जाम्पल्स है rhodophyceae के। अब मैंने एक लेक्चर बनाया था इंपॉर्टेंस ऑफ Algae, याद करो, जिसमें हमने Algae के इंपॉर्टेंस की बात की थी कि Algae का क्या क्या इंपॉर्टेंस है इस धरती पे, इस इन्वायरमेंट में, इंपॉर्टेंस ऑफ Algae, जिसमें मैंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, पॉइंट बोला था कि जेलिडियम और ग्रासिलेरिया जो है ऐसे Algae है, ऐसे red algae है जिनसे एक कमर्शियल प्रोडक्ट, कमर्शियल प्रोडक्ट, ये रिवीजन है पिछले लेक्चर का, इंपॉर्टेंस ऑफ Algae वाले लेक्चर का रिवीजन है। एक कमर्शियल प्रोडक्ट ऑब्टेन्ड करते हैं हम लोग, लेते हैं, ऑब्टेन्ड होता है इससे जेलिडियम और ग्रासिलेरिया red algae से, जिसका नाम क्या है याद करो, एगर एगर। और ये जो एगर एगर है इसको जब पानी के साथ हम मिलाते हैं, गर्म पानी के साथ, तो एक थिकनिंग एजेंट की तरह या फिर सॉलिडिफाइंग एजेंट की तरह, थिकनिंग या सॉलिडिफाइंग एजेंट की तरह ये एगर एगर काम करता है। इस एगर एगर के इसी प्रॉपर्टी के कारण ये जो एगर एगर है जिसको हम लोग ऑब्टेन किया जेलिडियम और ग्रासिलेरिया से, ये काम आता है टू ग्रो माइक्रोब्स, पहला इंपॉर्टेंस, ठीक है, टू ग्रो माइक्रोब्स, और दूसरा in preparation of what, ice creams and jellies, जिसको बच्चे लोग बहुत चाव से खाते हैं। तो आइसक्रीम आइसक्रीम और जेली के फैक्ट्री में हमारा ये एगर एगर काम आता है, जो कि कमर्शियल प्रोडक्ट है, फैक्ट्री में काम आता है, जिससे आइसक्रीम और जेली बनता है, जो कि हमें ग्रासिलेरिया और जेलिडियम से ऑब्टेन किया। और लेबोरेटरी में, लैब में अगर हमें बैक्टीरिया को ग्रो कराना है कल्चर मीडिया में, तो उस कल्चर कल्चर मीडिया में पता है ना हम बैक्टीरिया को ग्रो करते हैं, तो ग्रो करने के लिए एगर एगर का बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जो कॉम्पोजिशन होता है पूरा, जो देखोगे कॉम्पोजिशन जिस चीज़ का वो कल्चर मीडिया बना रहता है, उसमें एगर एगर का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है, क्योंकि एगर एगर थिकनिंग या सॉलिडिफाइंग एजेंट की तरह काम कर रहा है, तो जो बैक्टीरिया जो ग्रो कर रहा है उसको एक बेस प्रोवाइड करता है, जिसके ऊपर बैक्टीरिया अपना कॉलोनी फॉर्म करते हैं। ओके, तो ये इम्पॉर्टेंट क्या है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस या फिर कमर्शियल इंपॉर्टेंस की तरह से तुम ले सकते हो कि जेलिडियम या ग्रासिलिया जो कि red algae है उसका क्या इंपॉर्टेंस है। ओके, तो यहाँ पे हमने एग्जाम्पल्स देखा। मूविंग ऑन, तो यहाँ पे हमने क्लासिफिकेशन ऑफ Algae कंप्लीट किया। Algae जो कि हमारा पहला डिवीजन है, सबसे फर्स्ट डिवीजन है Plant Kingdom का, जो कि तीन क्लासेस में बटा हुआ है, क्लोरोफाइशिया, फायोफाइशिया और rhodophyceae. इन तीनों क्लास को हमने डिटेल में देखा। ओके, बट जब तुम क्लोरोफाइशिया, फायोफाइशिया, rhodophyceae पढ़ना कंप्लीट करोगे एनसीईआरटी में, तो एनसीईआरटी बुक में तुम्हें एक टेबल नजर आएगा कुछ ऐसा, ठीक है। इस टेबल में एनसीईआरटी ने बेसिकली क्लोरोफाइशिया, फायोफाइशिया, rhodophyceae के मेन कैरेक्टरिस्टिक्स को सबमरी के फॉर्म में दिया है, ठीक है। तो चलो हम भी एक तरह से रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। जो हमारा तीन क्लास है Algae का, उसको शॉर्ट में सबमरी के फॉर्म में इस टेबल से रिवाइज कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्लास क्या था हमारा Algae का? क्लोरोफाइशिया। ऑलराइट, क्लोरोफाइशिया का कॉमन नेम क्या है? ग्रीन Algae है। मेजर पिगमेंट्स की बात करूं अगर मैं, तो मेजर पिगमेंट्स जो हमारे ग्रीन Algae में पाए जाते हैं वो है chlorophyll A and chlorophyll B. Stored food, हमारा जो क्लोरोफाइशिया है वो फोटोसिंथेसिस करेगा, प्लांट है ना, प्लांट के अंदर ही आता है, Algae प्लांट के अंदर आता है और Algae के अंदर क्लोरोफाइशिया आता है, तो प्लांट ही है बेसिकली। तो क्या करेगा? फोटोसिंथेसिस करेगा। फोटोसिंथेसिस करेगा तो खाना बनाएगा, फूड बनाएगा, और फूड को किस फॉर्म में स्टोर करेगा? स्टार्च के फॉर्म में। ओके, अब बात करें सेल वॉल की, तो सेल्यूलोजिक सेल वॉल होता है, सेल्यूलोज का बना हुआ होता है। अब यहाँ पे आया इंपॉर्टेंट पॉइंट, ओके, फ्लैजिलर नंबर, यानी कि कितना नंबर ऑफ फ्लैजिला प्रेजेंट है क्लोरोफाइशिया के मेंबर में, और पोजीशन ऑफ इंसर्शन, यानी कि वो जो फ्लैजिला है जो प्रेजेंट है उनका अरेंजमेंट कैसा है, ठीक है, पोजीशन कैसा है, कैसे अरेंज्ड है। तो सबसे पहले देखो हमारा जो क्लोरोफाइशिया उसके जो मेंबर्स है उनमें बेसिकली दो से लेके आठ नंबर ऑफ फ्लैजिला पाए जाते हैं। एक रेंज है दो से लेके आठ, two three four five six seven eight, दो से लेके आठ नंबर ऑफ फ्लैजिला क्लोरोफाइशिया यानी कि ग्रीन Algae के मेंबर में देखने को मिलेंगे। पोजीशन कैसे और कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं, और पोजीशन होता है एपिकल। इसका मतलब क्या है, जैसे देखो ये हमारा क्लोरोफाइशिया यानी कि ग्रीन Algae क्लास का एक मेंबर है, ओके, और जो ये जो यहाँ पे न्यूक्लियस बनाया मैंने, और जो हमारा फ्लैजिला है वो ऐसे यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है। अब ये फ्लैजिला देखो, ये फ्लैजिला जो है इक्वल है लेंथ में, ऐसा नहीं कि एक फ्लैजिला छोटा है एक फ्लैजिला बड़ा है, नहीं, दोनों का इक्वल लेंथ है, इसीलिए इक्वल बोला गया फ्लैजिला को। और एपिकल यानी कि टॉप पोजीशन, ये जो रीजन है ये टॉप पोजीशन है जिसको एपिकल पोजीशन कहते हैं, एपिकल पोजीशन, ठीक है। तो एपिकल पोजीशन या एपिकल रीजन में पाया जाता है फ्लैजिला, ओके। और कितने होंगे, दो से आठ, मैंने दो बना के दिखाया, ये दो से आठ वैरी कर सकते हैं। हैबिटेट की बात करें तो फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, ब्रैकिश वाटर में पाए जाते हैं, और सॉल्ट वाटर यानी कि मराइन वाटर जैसे सी या ओशन में पाए जाते हैं। अब ब्रैकिश वाटर क्या होता है याद करो, ऐसा पानी ना जो कि ना ही ज़्यादा खारा हो और ना ही ज़्यादा मीठा हो, मतलब इंटरमीडिएट बीच का, ना ज़्यादा मीठा ना ज़्यादा खारा, इसलिए देखो फ्रेश वाटर और सॉल्ट वाटर के बीच में लिखा है। बट अब इन तीनों में भी, इन तीनों पानी से भी मैं पूछूं, मतलब <laughs> इन तीनों पानी से कैसे पूछ सकता हूँ, इन तीनों पानी में भी अगर मैं पूछूं कि कौन सा ऐसा पानी है जिसमें सबसे ज़्यादा मतलब मेनली क्लोरोफाइशिया प्रेजेंट होंगे, मेनली ग्रीन Algae प्रेजेंट होंगे। तो फ्रेश वाटर, फ्रेश वाटर में मेनली पाए जाते हैं green algae. Brackish water, salty water में पाए जाएंगे, लेकिन मेनली फ्रेश वाटर में पाए जाएंगे, ठीक है। अब बढ़ते हैं फायोफाइशिया की तरफ, जिसका कॉमन नाम है ब्राउन Algae. मेजर पिगमेंट्स क्या है इनमें? क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल सी और फ्यूकोजैंथिन। फ्यूकोजैंथिन याद करो क्या है, एक तरह का जैंथोफिल है। जैंथोफिल एक कैटेगरी है पिगमेंट्स का, और उसमें भी कौन सा टाइप है, fucoxanthin. Fucoxanthin is a type of xanthophyll pigment, okay. और ये फ्यूकोजैंथिन याद करो यही रिस्पॉन्सिबल होता है हमारे ब्राउन Algae के ब्राउन कलर के लिए। ब्राउन Algae को जो पिगमेंट उसका ब्राउन कलर देता है वो है फ्यूकोजैंथिन, क्योंकि वो ये जो फ्यूकोजैंथिन है ये लार्ज अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं। वैसे ग्रीन Algae को इसका ग्रीन कलर कौन देता है? क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी। स्टोर्ड फूड की बात करें फायोफाइशिया में तो मैनिटॉल और लैमिनेरिन होते हैं, ओके। सेल वॉल की बात करें फायोफाइशिया या ब्राउन Algae में तो सेल्यूलोज का बना होता है और एल्जिन यानी कि एक जेलेटिनियस कवरिंग होता है outside the cell wall. Cellulose का सेल वॉल बना है, उसके आउटसाइड में एक कवरिंग होता है जो कि जेलेटिनियस स्टिकी कवरिंग होता है जो कि एल्जिन का होता है, ठीक है। तो सेल वॉल किसका बना है? सेलुलोज और एल्जिन का। एल्जिन एक सेल वॉल के बाहर एक आउटसाइड एक स्टिकी कवरिंग है। फ्लैजिला दो होंगे, ठीक है, अनइक्वल और लैटरल। मतलब देखो हमारा जो फायोफाइशिया याद करो जब ब्राउन Algae का रिप्रोडक्शन पढ़ा रहा था मैं तुम्हें, तो उसमें याद करो मैंने बोला था कि जब स्पोर बनता है, स्पोर बनता है या जब स्पोर कब बनता है? असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम गैमेट बनता है, गैमेट, तो याद करो स्पोर और गैमेट दोनों में ही अनइक्वल फ्लैजिला होते हैं, एक बड़ा एक छोटा। ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम ये गैमेट बना है, गैमेट में भी एक फ्लैजिला बड़ा और एक छोटा, तो अनइक्वल है। और लैटरल मानिए देखो ये पोजीशन क्या है, लैटरल है, लैटरल पोजीशन। पहला क्लोरोफाइशिया में क्या था, एपिकल टॉप पे था, लेकिन फायोफाइशिया में क्या है, यहाँ लैटरल पोजीशन है। और फ्लैजिला जो है उनका नंबर दो है, वेरी नहीं कर रहा है, फिक्स दो है और लैटरल होता है। यहाँ देखो लैटरल और अनइक्वल होता है, एक फ्लैजिला बड़ा होगा एक फ्लैजिला छोटा होगा। और ये कब हो रहा है, ये जो फ्लैजिलेटेड स्ट्रक्चर कब बन रहा है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम स्पोर का फॉर्मेशन हो रहा है तब, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्शन के टाइम जब गैमेट का फॉर्मेशन हो रहा है। ये मैंने यहाँ गैमेट बनाया और ये स्पोर बनाया मैंने, ऑलराइट। अब हैबिटेट की बात करें तो ब्राउन Algae जो होते हैं वो फ्रेश वाटर में रेयरली पाए जाते हैं, ब्रैकिश वाटर में भी ज़्यादा नहीं होते, लेकिन salty water mainly mostly marine water में पाए जाते हैं, ओके। अब चलो बढ़ते हैं rhodophyceae की तरफ। rhodophyceae तो हमने अभी देखा ही, rhodophyceae red algae कॉमन नाम है, क्लोरोफिल ए क्लोरोफिल डी पाया जाता है, फाइकोएरिथ्रिन जो कि एक तरह का फाइकोबिलिन है, और और स्पेसिफिकली बोलूँ तो r-phycoerythrin जो कि हमारे red Algae को उसका रेड कलर देता है, ओके। और r-phycoerythrin के साथ साथ एक r-phycocyanin भी होता है जो कि कम मात्रा में प्रेजेंट होता है, जो कि फोटोसिंथेसिस में इवेंचुअली हेल्प करता है। Chlorophyll A, D, r-phycoerythrin और r-phycocyanin ये सब फोटोसिंथेसिस में हेल्प करते हैं। स्टोर्ड फूड की बात करें तो फ्लोरिडीन स्टार्च होता है stored food, okay, red algae में, जिसका स्ट्रक्चर हमने देखा था सिमिलर किससे होता है, अमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन से। अब सेल वॉल देखो, सेलुलोज का बना होता है, पेक्टिन का बना होता है एंड पॉलीसल्फेट ईस्टर कंपाउंड का बना होता है। फ्लैजिला एब्सेंट होता है, हमने देखा था जो स्पोर बन रहा है और गैमेट बन रहा है उसमें मैंने स्पेसिफिकली बोला था नॉन मोटाइल स्पोर और नॉन मोटाइल गैमेट होते हैं, यानी कि फ्लैजिला एब्सेंट होते हैं। हैबिटेट की बात करें तो फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं कुछ कुछ, जैसे कि बैट्राकोस्पर्मम, मैंने एक एग्जांपल दिया था, याद करो क्विक फैक्ट बोल के एक एग्जांपल दिया था बैट्राकोस्पर्मम, वो ऐसे red algae है जो कि फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, क्योंकि फ्रेश वाटर में बहुत कम red algae पाए जाते हैं। ब्रैकिश वाटर में भी कम होते हैं, सॉल्ट वाटर में मोस्टली होते हैं, यहाँ पे भी मैं मोस्ट लिख देता हूँ, ओके, इससे याद रखना कि ब्राउन एल्गी भी मोस्टली सॉल्टी वाटर में पाए जाते हैं और red algae भी मोस्टली सॉल्टी यानी कि मराइन वाटर में पाए जाते हैं। लेकिन red algae में एक और पॉइंट याद करो, मैंने लिखा था higher concentration more warmer area, मतलब हायर कंसेंट्रेशन वार्मर areas में पाया जाता है। समुद्र या सॉल्टी वाटर या सी का वो एरिया जो गर्म है, थोड़ा बहुत हल्का गर्म है, एवरेज टेम्परेचर से हल्का गर्म एरिया है, उस एरिया में ज़्यादा कंसेंट्रेशन यानी कि वार्मर areas को प्रेफर करते हैं red algae to grow, okay. अब वार्मर भी ऐसा नहीं खौलता हुआ पानी, ये सब चीज़ तो मैंने बोला था, ध्यान में रखना, ओके। तो यहाँ पे हमने क्लासिफिकेशन ऑफ Algae देखा, Chlorophyceae, Phaeophyceae, Rhodophyceae. Classification of algae complete हुआ, ये लेक्चर हुआ समाप्त, ओके। तो गाइस यहीं पे लेक्चर खत्म होता है। आई होप तुम्हें लेक्चर समझ में आएगा, समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और Neetology को Social Media पे फॉलो करना, INSTAGRAM पे, FACEBOOK PAGE पे, TWITTER पे और TELEGRAM पे जो Neetology का चैनल है, इसका लिंक यहाँ पे मैंने दे दिया है, T dot me slash Neetology underscore H K, इसको जाके ज्वाइन करो क्योंकि इसमें मैं नोट्स अपलोड करता हूँ, जो सुंदर सुंदर नोट्स बना के तुम्हें पढ़ाता हूँ वो सारे नोट्स अपलोड करता हूँ TELEGRAM पे जो Neetology का चैनल है उस पर, तो जाके इस चैनल को ज्वाइन करो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, Neetology चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। यहाँ पे तुम्हें चैनल का, चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन जरूर प्रेस करना कि फ्यूचर में जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो तुम्हें नोटिफिकेशन मिले। और अगर तुम्हें Neetology के और भी वीडियोस देखने हैं तो यहाँ नीचे वॉच मोड पे तुम्हें नीचे दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करो और Neetology का और भी वीडियोस देखो, उसे शेयर करो। तो चलो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, bye, thank you, take care.